Hello and welcome back to my youtube channel H all in one and this is Harsha. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक पाइनएप्पल केक की recipe जो कि बहुत इजी है और इजीली आप इसे घर पर तैयार कर सकते हैं। तो ये आपको देखने में बिल्कुल मार्केट स्टाइल लगेगा, लेकिन आप इसे घर में तैयार करेंगे तो ये आपको घर पर मार्केट से कई ज़्यादा गुना अच्छा वाला टेस्ट देने वाला है। Eggless cake है ये, तो बहुत यमी recipe है। तो चलिए जल्दी से हम recipe शुरू करते हैं। मैंने यहाँ एक बोल ले लिया है। बोल में मैंने यहाँ पे वन थर्ड कप ऑयल का यूज़ किया है। वन थर्ड कप ही मैंने यहाँ पे दही का यूज़ किया है और वन थर्ड कप ही मैंने यहाँ पे शुगर का यूज़ किया है। पाउडर शुगर का मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ। सबको मैं बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आप चाहें तो इसे मिक्स करने के लिए विस्कर की हेल्प भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून भर करके मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। इसी के साथ मैं एक चम्मच यहाँ पे वनीला पाइनएप्पल एसेंस का यूज़ कर रही हूँ। सबको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करके मैंने यहाँ पे इसे बीटर की हेल्प से बीट कर लिया है। तो इसे आप अच्छे से दो मिनट के लिए बीट कर लें, सारी चीज़ें अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। यदि आप बीट नहीं करना चाहते तो हैंड विस्कर से भी इसे चला सकते हैं। अब मैं यहाँ मैदे का यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ डेढ़ कप मैदे का यूज़ किया है। एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ Baking पाउडर का यूज़ किया है और वन वन फोर्थ टीस्पून मैंने यहाँ पे Baking सोडा का यूज़ किया है। अच्छे से मैंने इसे छान लिया है और इसके बाद हम हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट को हमारे वेट वाले मिक्सचर में ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो यहाँ पे मैं इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करके फिर ऐड कर रही हूँ ताकि चीज़ों में लम्स ना पड़े और हमारा स्मूथ बैटर बन करके यहाँ पे रेडी हो जाए। बैटर को स्मूथ बनाने के लिए मैं मिल्क का यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो वन थर्ड कप के करीब मैंने यहाँ मिल्क का यूज़ किया था। आप एक स्मूथ कंसिस्टेंसी पे बैटर आने के लिए जितना मिल्क चाहें उतना यूज़ कर सकते हैं। तो बैटर यहाँ पे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। एक मीडियम थिक कंसिस्टेंसी का हम यहाँ पे बैटर बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ हमारा बैटर पूरी तरीके से बन करके रेडी हो चुका है। और इसके बाद हम एंड में, मुझे लग रहा था कि बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है तो मैंने थोड़ा सा इसमें मिल्क और ऐड कर दिया। तो ये मीडियम थिक कंसिस्टेंसी का हम बैटर बना के रेडी करेंगे और मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। एंड में मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून के करीब विनेगर को ऐड किया था। आप चाहें तो लेमन का जूस भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद हम, हम केक टिन ले लेंगे। केक टिन में मैंने थोड़ा ऑयल से उसे ग्रीस कर लिया था और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बटर पेपर का। आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप इसमें मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैंने मिक्सचर को टिन में पोर करा और थोड़ा सा टैपिंग मोशन में उसे टैप कर लिया। उसके बाद मैं इसे माइक्रोवेव में हीट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने कन्वेक्शन मोड पे अपने माइक्रोवेव को पहले ही प्री हीट किया और 180 डिग्री पे यहाँ मैं थर्टी मिनट्स के लिए इसको माइक्रोवेव कर लूँगी। थर्टी मिनट्स बाद आप देख सकते हैं कि केक बन करके पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। मैं आपको दोनों तीनों साइड में चेक करके बता देती हूँ कि सारी साइड्स इसकी एकदम अच्छे से निकल रही है, टूथपिक एकदम क्लियर निकल रही है। दैट मीन्स केक पूरी तरीके से कुक हो चुका है। केक को आप कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं और फिर इसके बाद मैं इसे ढक दूँगी। यहाँ मैं एक कपड़े की हेल्प से इसे ढक दूँगी ताकि ये एकदम सॉफ्ट बना रहे। ठंडा हो जाने के बाद हम इस, इसमें आइसिंग करेंगे। तो यहाँ केक को ठंडे होते हुए थर्टी मिनट्स का समय हो चुका है। एक नाइफ़ की हेल्प से कॉर्नर्स मैंने इसके निकाल लिए थे और डैप डैप करके इस तरीके से हम केक को डिमोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट और स्पॉन्जी हमारा Eggless cake बनकर रेडी हुआ है। ये काफ़ी मॉइस्ट है और काफ़ी अच्छा ये केक था। अब इसको हम यहाँ पे धागे की हेल्प से कट कर लेंगे। तो यदि आपके पास ब्रेड नाइफ़ हो तो आप ब्रेड नाइफ़ का यूज़ कर लें, लेकिन मैं आज आपको धागे की हेल्प से कट करके दिखाती हूँ। बहुत इजीली ये कट हो जाता है। तो देखिए आप, ये बड़े आराम से बहुत ही इजीली ये कट हो गया। तो मैं केक को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लूँगी। तो यहाँ देखिए कितना इजीली ये एकदम प्रॉपर कट हो चुका है। तो तीन पार्ट्स में मैंने यहाँ केक को इसी तरीके से धागे से कट करके डिवाइड कर लिया है। अब हम हमारी आइसिंग शुरू करते हैं। तो आइसिंग शुरू करने के लिए मैं व्हिपिंग क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ एक कप के करीब व्हिपिंग क्रीम का यूज़ कर रही हूँ और इसे बीटर की हेल्प से इसे बीट कर लूँगी। तो स्टार्टिंग के दो मिनट मैंने इसे वन से टू स्पीड पे बीट किया और उसके बाद दो मिनट के लिए मैंने इसे आखिरी वाली स्पीड मतलब फाइव सिक्स पे इसको बीट किया। तो फिर ये अच्छे से हमारी व्हिप्ड क्रीम पाँच से छः मिनट में एकदम अच्छे से बीट हो जाती है और ये व्हिपिंग क्रीम एकदम चिल्ड होना चाहिए तो ये बहुत जल्दी इजीली वर्क करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पीक्स बनने लगे हैं और मैं आपको इसे उल्टा करके भी दिखा दूँ तो ये यहाँ पे बिल्कुल भी नीचे नहीं गिर रही है। दैट मीन्स ये हमारी व्हिपिंग क्रीम पूरी तरीके से रेडी हो चुकी है। अब हमारी व्हिपिंग क्रीम में हम थोड़ा सा पाइनएप्पल एसेंस ऐड करेंगे। आप ये चाहें तो पहले भी ऐड कर सकते हैं, मैं इसे भूल गई थी तो इसलिए मैं इसे बाद में ऐड कर रही हूँ और व्हिपिंग क्रीम में मैंने इसे मिक्स कर लिया है। तो यहाँ हमारी क्रीम पूरी तरीके से रेडी हो चुकी है। इसके बाद मैं हमारे व्हिप्ड क्रीम को आइसिंग बैग में पोर कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे दो आइसिंग बैग में इसे पोर किया था। एक में मैंने यहाँ पे स्टार नोज़ल का यूज़ किया है और एक बैग यहाँ पे प्लेन है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें मैंने यहाँ पर बनाकर रेडी कर ली थी। ये एक कोन हो गया और दूसरे में मैंने यहाँ स्टार नोज़ल का यूज़ किया है।
इसके बाद मैंने पाइनएप्पल का एक टिन ले लिया था, उसके अंदर से मैंने यहाँ जूस सेपरेट कर लिया है और पाइनएप्पल के कुछ चंक्स को सेपरेट करके थोड़े बारीक बारीक टुकड़े कर लिए हैं और उसके साथ ही मैंने यहाँ पे यूज़ किया है चेरी का, जिसको मैंने हाफ़ हाफ़ कट कर लिया है और यहाँ पे थोड़ी सी चेरी मैंने डेकोरेशन के लिए अलग रख ली है और इसके साथ ही मैंने यहाँ पे पाइनएप्पल क्रश का यूज़ किया है। तो इस तरीके का आपको पाइनएप्पल क्रश मार्केट में मिल जाएगा। आप चाहें तो इसे होम में भी कुक कर सकते हैं, ईजीली होममेड कुक हो जाता है और बहुत आसानी से ये घर पे भी रेडी हो जाता है। तो ये टोटली ऑप्शनल है। अब मैं यहाँ पे एक टर्निंग टेबल का यूज़ कर रही हूँ, उस पर मैं यहाँ पे एक केक बोर्ड रख रही हूँ। केक बोर्ड पर मैं यहाँ पे थोड़ी सी विप्ड क्रीम लगा लूँगी ताकि केक हमारा कहीं भी ना जाए, सरके ना। तो यहाँ पे मैं इसके बाद केक का एक पोर्शन रख लूँगी। उसके बाद जो हमारा पाइनएप्पल का जूस था जो मैंने अलग कर लिया था टिन में से, उसको मैं यहाँ पे डाल कर डाल रही हूँ हमारे पाइनएप्पल केक में। तो ये ताकि ये बहुत अच्छा फ्लेवर देगा। पाइनएप्पल केक हमारा ये काफ़ी मॉइस्ट भी रखता है, तो ये स्टेप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद मैं यहाँ पे विप्ड क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। हमारी विप्ड क्रीम को मैं केक के चारों तरफ लगा लूँगी, तो इससे हमारा ना केक का जो आसपास का एरिया है वो काफ़ी मैसी नहीं होता और ये इजीली हो जाता है। तो आप देखिए मैंने स्पैचुला की हेल्प से इसे चारों ओर से कवर कर लिया है। तो बस इसी तरीके से आप भी कर लीजिए इसे कवर और ये बहुत इजीली हो जाता है। इसके बाद मैं इस पर डाल रही हूँ कुछ पाइनएप्पल के टुकड़े जो कि मैंने बारीक बारीक चंक्स कर लिए थे। आप चाहें तो और वाले छोटे पीसेस कर सकते हैं। ये टिन में आए हुए थे तो थोड़े से मुझे बड़े लग रहे थे। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ चेरी का। चेरी को भी मैंने यहाँ पे आधे आधे पार्ट्स में कट कर लिया है। छोटी छोटी आप चेरी कट कर लीजिए। इसके बाद मैंने उस पे यूज़ किया है हमारे पाइनएप्पल क्रश का और साथ ही साथ मैं यूज़ कर रही हूँ हमारे व्हिपिंग क्रीम का। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से फिल कर लेंगे हमारे केक के इस पोर्शन में। स्पैचुला की हेल्प से इसे चलाते हुए मैंने प्लेन सारी चीज़ों को प्लेन कर दिया है ताकि हमारा अगला वाला जो पोर्शन आए वो डिसबैलेंस ना हो। तो हमने उसे नए वाले पोर्शन को रख लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे सेम प्रोसेस को रिपीट करना है। तो यहाँ पे अब आनी चाहिए थे विप्ड क्रीम, लेकिन मैंने यहाँ पे थोड़ी कम क्री, क्रीम वाला केक बनाया था तो मैंने यहाँ डायरेक्ट डायरेक्ट पाइनएप्पल के चंक्स यूज़ किए, फिर चेरी यूज़ की। तो आप वहाँ पे व्हिपिंग क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, पर हम थोड़ा कम क्रीम वाला केक चाहते थे, इसलिए उस स्टेप में मैंने थोड़ी कम क्रीम का यूज़ किया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं सेम प्रोसेस मैंने यहाँ पे रिपीट किया है। उसके बाद हमारे केक का हम थर्ड वाला पार्ट इसके ऊपर सेट कर लेंगे। तो ये थर्ड पार्ट है हमारे केक का, इसको हम बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेंगे और व्हिपिंग फिर वापस से हम इसमें पाइनएप्पल जूस अपना डालेंगे ताकि ये बहुत अच्छा फ्लेवर दे। तो काफ़ी अंदर तक हमारे पाइनएप्पल का फ्लेवर आ चुका है, चंक्स आ चुके हैं। चेरी आपकी पाइनएप्पल केक के अंदर आती है तो बहुत ज़्यादा ये Testy cake बनने वाला है और पाइनएप्पल का फ्लेवर हमारी व्हिपिंग क्रीम में भी है। तो आप सोच ही सकते हैं कि ये कितना फ्लेवर वाला केक लग रहा होगा। तो सेम प्रोसेस हम यहाँ पे रिपीट करने के बाद ऊपर वाले हमारे एरिया में व्हिप्ड क्रीम लगा के इसे अच्छे से सेट कर लेंगे और चारों ओर से घुमाते हुए मैं पूरे केक को व्हिप्ड क्रीम से कवर कर लूँगी। तो यहाँ स्पैचुला की हेल्प से आप ये सब कर सकते हैं, टर्निंग टेबल को घुमा घुमा के। और उसके बाद मैं यहाँ पे एक स्क्रेपर से इसको प्लेन कर रही हूँ। तो स्क्रेपर की हेल्प से मैंने अपने केक को पूरी तरीके में प्लेन करके सेट कर लिया है। और इसके बाद आप चाहें तो आधा घंटा इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख सकते हैं, लेकिन मैं अभी डायरेक्ट यहाँ पे इसको यूज़ कर रही हूँ। लेकिन यदि आप यहाँ इस स्टेज पे फ्रिज में आधा घंटा के लिए रख देंगे तो आपकी केक की आइसिंग होने में बड़ी आसानी होगी। अब यहाँ पे ज़िगज़ैग वाले स्क्रेपर का यूज़ करके मैं हमारे केक को एक ज़िगज़ैग के डिज़ाइन दे दूँगी। तो यहाँ पे मैंने क्योंकि क्रीम थोड़ी कम यूज़ की है इसलिए थोड़ा सा आपको ये साइड में केक के वो नज़र आ रहे होंगे। आप चाहें तो क्रीम ज़्यादा फिल करें, लेकिन ये केक हम घर के लिए यूज़ कर रहे थे तो हम क्रीम थोड़ी कम चाहते थे। और इसके बाद हम यहाँ पे स्टार नोज़ल की हेल्प से ही डिज़ाइन बना लेंगे। जो आपका मन करे आप वो वाले डिज़ाइन बना लें। तो मैंने नोज़ल की हेल्प से ही, स्टार नोज़ल की हेल्प से ही ये डिज़ाइन क्रिएट की है। केक के चारों ओर मैंने बॉर्डर बना ली है। इसके बाद मैं एक रोजेट का डिज़ाइन बना रही हूँ केक के ऊपरी तरफ पे। तो यहाँ पे बिल्कुल ऑप्शनल है, आप आपके मनपसंद कोई भी डिज़ाइन दे दें या फिर आप चार या पांच रोजेट भी बना सकते हैं केक पे, लेकिन मैं पूरे रोजेट को कवर कर रही हूँ। तो केक के रोजेट बन के पूरी तरीके से रेडी हैं। आपको लग रहा है ना ये बिल्कुल मार्केट जैसा केक, तो आप ऐसा केक घर पर रेडी कर सकते हैं। इसके बाद अब एंडिंग स्टेज पे हम पाइनएप्पल क्रश को एक कोन में भर के मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। तो ये बड़ी आसान स्टेप है, आप एक कोन की हेल्प से पाइनएप्पल क्रश को केक के चारों ओर फैला लें, फिर किसी चम्मच या स्पैचुला की हेल्प से आप इसे सेट कर दें और फ्रिज में जाने के बाद ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे होममेड जेल का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पाइनएप्पल क्रश का यूज़ किया है और चम्मच की हेल्प से इसे सेट कर दिया था। अब इसके बाद मैं सेम कोन की हेल्प से इसके साइड्स में भी इसे फैला लूँगी। तो बस हल्का सा पुश करें आप और ये ऑटोमेटिक गिरते जाएगा नीचे केक पे। तो ये कुछ कुछ इस तरीके के इफ़ेक्ट देगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं राउंड इफ़ेक्ट ये दे रहा है और कुछ राइट साइड में फैल रहा था वो मैंने क्लियर कर लिया। तो हमारा केक यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। थोड़े से मैं यहाँ पे शुगर बॉल्स का यूज़ कर रही हूँ, ये टोटली ऑप्शनल है। आप चाहें तो डालें, चाहें तो नहीं डालें, लेकिन केक काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। और चेरी को मैं यहाँ पे हाफ़ हाफ़ करके, हाफ़ पार्ट में करके यहाँ पे केक के ऊपर डेकोरेट कर रही हूँ। आप चाहें तो एक रोज़ेट पे रखें, एक छोड़ दें, फिर एक रोज़ेट पे रखें, ऑल्टरनेट पे भी आप सेट कर सकते हैं और आप चाहें तो पूरे में भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सारे रोज़ेट पे चेरी का यूज़ किया था। तो ये कुछ इस तरीके का एंड में दिखाई दे रहा है चेरी से डेकोरेट होने के बाद। तो लीजिए आपका पाइनएप्पल केक बनकर के रेडी हो चुका है। मार्केट से कहीं ज़्यादा अच्छा ये टेस्ट करेगा। तो इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and thanks for watching my videos. Videos पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।